दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, हम लोग कल जो Morden History का विद डिटेल के साथ जो है 45 क्वेश्चन हम लोग क्या किए थे, कर चुके थे, ठीक। आज हम लोग Morden History के जो है पूरे क्वेश्चन को फिनिश कर देंगे, ठीक। कल हम लोग फिजिक्स का फिजिक्स का एक मैराथन लेके आएंगे जिसमें सभी क्वेश्चन कम से कम डेढ़ सौ क्वेश्चन तक कवर किया जाएगा एक ही क्लास में, ठीक है। चाहे वो एक घंटे की होगी या दो घंटे की होगी, ठीक, क्योंकि समय नहीं है UPSSSC pet के लिए जो है समय अब नहीं है, ठीक। तो इसलिए इसको ध्यान में रखते हुए जो है मैराथन Classes आएंगी, ठीक। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता के नाम से सर्वप्रथम किसने संबोधित किया था, बताइए। महात्मा गांधी को तो राष्ट्रपिता के नाम से सर्वप्रथम किसने संबोधित किया था? तो वो थे हमारे नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी, ठीक है। कौन? नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी, ठीक है। गांधी जी द्वारा जो है कुछ आंदोलन चलाए गए थे, चंपारण आंदोलन। पहला उनका आंदोलन कौन सा था? चंपारण आंदोलन। कब स्टार्ट किया गया था? तो 1917 में, याद रखेंगे आप लोग, क्रम लगाने के लिए आता है इनका आंदोलन, ठीक है। फिर कौन सा था? असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन, ठीक। असहयोग आंदोलन कब स्टार्ट किए थे बताइए जल्दी? 1920 में, ठीक। फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन, कौन सा? सविनय अवज्ञा आंदोलन। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब स्टार्ट किए थे? 1930 के में, ठीक। और एक भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? 8 अगस्त। भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था बताइए जल्दी? तो भारत छोड़ो आंदोलन जो है 1942 में, ठीक, याद रहेगा ना, कब? 1942 में। चलिए आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हम लोग सामने है 47। असहयोग आंदोलन किस सन में हुआ? अभी मैंने बताया असहयोग आंदोलन कब हुआ था, तो असहयोग आंदोलन 1920 में हुआ था, ठीक। असहयोग आंदोलन 1900, यह स्थगित क्यों हो गया? तो एक चौरी चौरा घटना हमारी हो गई थी 4 फरवरी 1922 में चौरी चौरा नामक स्थान पे, नामक स्थान जो हमारा कहाँ, गोरखपुर में पड़ता है, ठीक है, गोरखपुर में, वहाँ पे कुछ पुलिस को जो है जला दिया गया था, जिंदा जला दिया गया था, ठीक, जिससे गांधी जी क्या होते, आहत होकर के जो है ये आंदोलन को स्थगित कर देते हैं, ठीक। इससे नाराज होकर के स्वराज जो हमारे सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने एक अलग पार्टी की स्थापना कर ली जो, ठीक है। उस पार्टी का क्या नाम था? स्वराज पार्टी, ठीक है, स्वराज, स्वराज पार्टी की स्थापना कर ली, ठीक, इन्होंने स्थगित कर दिया तो, ठीक। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप लोग बताइए 48। क्वेश्चन नंबर 48 हमारा क्या कर रहा है? असहयोग आंदोलन कब हुआ था बताइए? असहयोग आंदोलन हमारा कब हुआ था?
कब वापस लिया गया था? सॉरी, तो अभी मैंने बताया जो कब लिया गया था, 4 फरवरी 1942 को। कब लिया गया था? 4 फरवरी 1942 को। याद रहेगा ना, कब लिया गया था? 4 फरवरी 1942 को। 4 फरवरी 1942 को। कौन सी घटना हुई थी? गोरखपुर में जो चौरी चौरा नामक घटना हुई थी, ठीक है, चौरी चौरा नामक घटना हुई थी, ठीक। चलें आगे, चलिए अगला क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर फोर नाइन उनचास का बताइए। चौरी चौरा जो घटना थी भारत के किस राज्य में हुई थी? अभी मैंने बताया था कहाँ पर हुई थी? उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में, ठीक है। कहाँ पर हुई थी? उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में, ठीक है। बिहार में क्या हुआ था? चंपारण आंदोलन हुआ था। बिहार में कौन सा आंदोलन हुआ था? चंपारण आंदोलन, ठीक है, चंपारण आंदोलन याद रखेंगे आप लोग। कब हुआ था? 1917 में, इस बात को याद रखिएगा। गुजरात में कौन सा आंदोलन हुआ था बताइए? खेड़ा, खेड़ा वाला आंदोलन हमारा कहाँ हुआ था? 1919 में, ठीक है। अहमदाबाद मिल, ये सब हमारे कहाँ? गुजरात में हुए थे, ठीक है। चलिए, मुंबई महाराष्ट्र में कौन सी किसकी स्थापना हुई थी? तो कांग्रेस की स्थापना हुई थी 1985 में मुंबई के महाराष्ट्र में, मुंबई के महाराष्ट्र में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए, क्वेश्चन नंबर 150, चौरी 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 चौरा घटना जो कब हुई थी? यहाँ 5 फरवरी दिया है, इस डेट को आप लोग अब नहीं याद रखेंगे, 4 फरवरी याद रखिएगा, ठीक है, 4 फरवरी को हुई थी, ठीक। चलिए इसके बारे में बहुत बता दिया चौरी चौरा घटना, क्वेश्चन पक्का फंसेगा जो, देखिए कितनी बार इस क्वेश्चन को पूछा गया है। चौरी चौरा घटना जिसके कारण गांधी जी ने अपना असहयोग आंदोलन बंद कर दिया वो कहाँ हुई थी बताइए? गोरखपुर में, ठीक है, उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में। चलिए नेक्स्ट बताइए, सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था? बताइए, सविनय अवज्ञा आंदोलन का मुख्य उद्देश्य क्या था बताइए। एक और ऑप्शन है आप लोगों के सामने, थोड़ा सा और ऊपर कर देते हैं दिखे ताकि, ठीक है। किसके, इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? नमक कर के विरुद्ध था, ठीक है, नमक कर के विरुद्ध। सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट कब हुआ था? तो 12 मार्च से ये स्टार्ट हुआ, ठीक है, 12 मार्च से साबरमती आश्रम से, साबरमती आश्रम से स्टार्ट हुआ, ठीक है, साबरमती आश्रम से 12 मार्च 1930 को साबरमती आश्रम से कहाँ कहाँ तक गया जो? 6 अप्रैल, 6 अप्रैल 1930 कहाँ तक गया? डांडी तक गया। वहीं पे क्या किया गया? नमक कानून को, नमक को लेकर के तोड़ा गया, डांडी मार्च तक, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। सब कहाँ, ये जगह कहाँ पड़ती है? ये सब गुजरात में पड़ती हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 53 बताइए। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत के पहले वायसराय को गांधी जी का 11 सूत्री क्या दी गई थी? चेतावनी दिया गया था। इनमें से कौन सा इससे क्या सही नहीं है बताइए। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत के पहले वायसराय को गांधी जी ने क्या दिया था? 11 सूत्री चेतावनी। तो उस समय कौन था? इरविन था। इरविन क्या था? इरविन उस समय वायसराय था, ठीक है। वायसराय ये भी पूछ सकता है गांधी जी ने किस वायसराय को जो है ग्यारह सूत्री चेतावनी दिए थे। तो रुपया डॉलर विनिमय दर को कम करना, भू राजस्व को 50 परसेंट की कमी करना, राजनैतिक कैदियों को रिहा करना, बताइए। इसमें से कौन सा सही पूछा है? 53 का। जल्दी बताइए। तो हमारा बी पार्ट राइट आंसर। टू और थ्री कहा था, रुपया डॉलर विनिमय की बात इन्होंने नहीं की थी, ठीक है। चलिए चलते, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था बता दीजिए। तो 1931 में गांधी इरविन समझौता जो है, गांधी गांधी इरविन समझौता, इरविन इरविन समझौता जो 1931 में हुआ था, समझौता 1931 में, ठीक। और गांधी इरविन समझौता और गांधी जी ने प्रथम बार मतलब द्वितीय गोलमेज में कांग्रेस की तरफ से क्या किए थे, पार्टिसिपेट। इनके इनके साथ कौन कौन गया था? तो सरोजनी नायडू जी इनके साथ भी गई थी। चलिए नेक्स्ट बताइए, क्वेश्चन नंबर आप लोग बताइए 54। क्वेश्चन नंबर 54 क्या कर रहा है? निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में क्रांतिकारी नेता नहीं था? बताइए, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में क्रांतिकारी नेता नहीं था तो कौन थे? चंद्रशेखर आजाद, सूर्य सेन, भगत सिंह, गोपाल कृष्ण गोखले। बताइए इन्होंने किसकी स्थापना की थी? इनको मास्टर दा भी कहा जाता था। सूर्य सेन को क्या कहा जाता था? मास्टर दा। क्या कहा जाता था? मास्टर दा कहा जाता था, ठीक है। चटगांव शस्त्रागार से क्या है, संबंधित हैं, ठीक है। चटगांव शस्त्रागार से संबंधित है, ठीक। तो कौन नहीं संबंधित है बताइए? चौवन का, चौवन का हमारा कौन सही हो जाएगा जल्दी बताइए। तो डी पार्ट हमारा गोपाल कृष्ण गोखले जी, ठीक है। और सुभाष चंद्र बोस जी ने एच आर एस सी की स्थापना कहाँ पे की थी? एच आर एस सी की स्थापना कहाँ पे की थी? तो ये 1928 में इसकी स्थापना की थी, फिरोज शाह कोटला मैदान नई दिल्ली में, ठीक है, नई दिल्ली में, ठीक है। भगत सिंह को फांसी कब दी गई थी? 23 मार्च 1931 को दी गई थी। ये सारी चीज़ें आप लोग याद रखिएगा। गोपाल कृष्ण गोखले किसके राजनीतिक गुरु थे? तो गांधी जी के। गोपाल कृष्ण गोखले गांधी जी के क्या थे? राजनीतिक गुरु थे, राजनैतिक गुरु थे, ठीक है। राजनैतिक क्या थे? गुरु थे, याद रहेगा ना। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इन्हीं के कहने पर गांधी जी जो क्या करते हैं, दक्षिण अफ्रीका से वापस आते हैं। कब आते हैं वापस? तो 9 जनवरी, 9 जनवरी 1915 को गांधी जी पूर्ण रूप से भारत वापस चले आते हैं। गांधी जी कांग्रेस के किस अधिवेशन में भाग लेते हैं? तो उन्नीस वाले, 1901 वाले अधिवेशन में गांधी जी क्या करते हैं, भाग लेते हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55। निम्नलिखित में से किस शहर में स्वतंत्रता सेनानी चंद्रशेखर आज़ाद ने ब्रिटिश पुलिस द्वारा घिर जाने पर खुद को गोली मार ली? तो इलाहाबाद में। कहाँ पे? इलाहाबाद में, ठीक है। इलाहाबाद में इसका नाम चेंज होकर के क्या हो गया? प्रयागराज हो गया, ठीक है, प्रयागराज, प्रयागराज, ठीक है, याद रहेगा ना, क्या हो गया? प्रयागराज। चलिए नेक्स्ट बताइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप लोग 56 बताइए। क्वेश्चन नंबर 56, ब्रिटिश सरकार, जो ब्रिटिश सरकार भारत ने ब्रिटिश भारत सरकार ने बंगाल के विभाजन को लागू करने का निर्णय की घोषणा की थी, बताइए कब घोषणा की थी ब्रिटिश भारत सरकार ने? छप्पन का बताइए, छप्पन का कौन सा हमारा हो जाएगा? तो बी पार्ट 19 जुलाई 1905 को। इसको दो प्रांतों, बंगाल को एक पूर्वी, एक पूर्वी बंगाल, एक पश्चिमी बंगाल, एक पूर्वी बंगाल, ठीक है, जिसमें बांग्लादेश आता था हमारा जो पूर्वी, और असम का कुछ हिस्सा आता था पूर्वी, और एक पश्चिमी, एक पश्चिमी बंगाल, ठीक है, पश्चिमी बंगाल, दो भाग, दो भागों में 1905 में क्या किया कर दिया, बांट दिया गया, ठीक है। और इसकी घोषणा कब हुई थी? तो 19 जुलाई 1905 को, ठीक। इसी समय हम जो क्या बनाए थे, स्वदेशी, स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट हुआ था, ठीक है। स्वदेशी आंदोलन भी हमारा इसी समय स्टार्ट किया गया था, ठीक है, स्वदेशी आंदोलन, ये भी याद रखेंगे। उस समय वायसराय कौन था? वायसराय कौन था बताइए? तो वायसराय कौन था? कर्जन था, ठीक है। लॉर्ड कर्जन नहीं, लॉर्ड लगाने की क्या जरूरत है, ये भगवान थोड़ी थे जो है, ठीक, कर्जन था, ठीक है, याद रखिए बस कर्जन था। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 57 बताइए। निम्नलिखित में से किसने बंगाल के विभाजन 1905 के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किया था? बंगाल के विभाजन 1905 में हुए विरोध का आंदोलन का नेतृत्व कौन किया था बताइए? 57 का, तो 57 का हमारा ए पार्ट सुरेंद्रनाथ बनर्जी दा, सुरेंद्रनाथ बनर्जी जी ने, ठीक है। एशिया का प्रथम नोबेल पुरस्कार पाने वाले व्यक्ति हैं, एशिया का प्रथम नोबेल पुरस्कार, नोबेल पुरस्कार, ठीक है, प्राप्त व्यक्ति कौन है? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी। कब मिला था? 1913 में। किसके लिए मिला था? तो गीतांजलि के लिए, ठीक है, याद रहेगा ना, किसके लिए? गीतांजलि के लिए मिला था, ठीक है, याद रखिएगा इस सारी चीज़ें, ठीक। चलिए चलते हैं C R Das ji, C R Das ji ये किसके गुरु थे? ये सुभाष चंद्र बोस के क्या थे? गुरु थे। सुभाष चंद्र बोस जी के क्या थे? गुरु थे, याद रखिएगा, सुभाष चंद्र बोस जी के क्या थे? गुरु थे। चलिए नेक्स्ट बताइए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 58, अंग्रेजों से आज़ादी के लिए लड़ रहे भारतीयों द्वारा उठाई गई शपथ की वे सिर्फ भारतीय निर्मित सामानों, विशेष रूप से कपड़े का उपयोग करेंगे का आंदोलन कहाँ हुआ था? मतलब स्वदेशी, स्वदेशी अपनाओ कहाँ यूज किया गया था? स्वदेशी अपनाओ, स्वदेशी अपनाओ नाओ, ठीक है, बताइए। विदेशी या भारत छोड़ो या स्वदेशी आंदोलन, बताइए कौन सा? अट्ठावन का, तो अट्ठावन का हमारा सी पार्ट, स्वदेशी आंदोलन जो उन्नीस, उन्नीस सौ पाँच में हमारा क्या स्टार्ट हुआ था, बंगाल विभाजन के समय, ठीक। चलिए नेक्स्ट बताइए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनसठ बताइए। लॉर्ड कर्जन जो था, लॉर्ड कर्जन की, के बंगाल, लॉर्ड तो ख़त्म कर दीजिए इससे जो है, ठीक है, लॉर्ड तो थोड़ी थे ये जो है। कर्जन के बंगाल विभाजन के पीछे निम्नलिखित में से कौन सा एक मकसद नहीं था, बताइए।
करजन के बंगाल विभाजन के पीछे निम्नलिखित में से कौन एक मकसद नहीं था? बंगाली, बंगाली राष्ट्रीयता के मूल पर हमला करना, बांटो और शासन करो की नीति, ब्रिटिश राज की शक्ति का प्रदर्शन, सरकार के प्रशासनिक भार को सहज करना। बताइए कौन सा एक नहीं था, ये पूछा उनसठ का, तो ये हमारा डी था, सरकार के प्रशासनिक भार को सहज करना ये उसका मकसद नहीं था। चलिए साठ का बताइए, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका किस वर्ष पहुंचे? तो अट्ठारह सौ तिरानवे में महात्मा गांधी जो कहाँ पहुंचे? दक्षिण अफ्रीका के डरबन में, ठीक है, डरबन में, याद रहेगा ना। तो वापस कब आए? वापस आए नौ, नौ जनवरी, नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को, ठीक है। इसी, इसी दिन क्या मनाया जाता है? प्रवासी डे के रूप में भी मनाया जाता है, ठीक है। आते ही इन्होंने दो हज़ार सत्रह में कौन सा आंदोलन स्टार्ट कर दिया? चंपारण। कौन सा आंदोलन? चंपारण आंदोलन। कहाँ, कहाँ किया था? तो बिहार में, ठीक। चलिए चलते हैं आगे, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन बताइए। सभी क्वेश्चन यूपी ट्रिपल एस सी की किसी न किसी परीक्षा में पूछे हुए हैं जो है। महात्मा गांधी के किस अमेरिकी जीवनी लेखक ने लिखा कि असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन में एक युग का नाम है? बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग याद रखेंगे। कौन था बताइए? लुइस फिशर था, जोसेफ लेवी वेल्ड था, या जोसेफ डॉग था, या एरिक फार्नर था? बताइए, इकसठ का बताइए। तो कौन था? लुइस फिशर था, ठीक है। लुइस फिशर गांधी जी के असहयोग आंदोलन के समय क्या था? गांधी जी के साथ था, ठीक। चलिए नेक्स्ट सिक्सटी टू, महात्मा गांधी जी ने निम्नलिखित में से किसे अपना राजनीतिक गुरु माना है? तो बताइए, गोपाल कृष्ण गोखले जी को इन्होंने अपना क्या राजनीतिक गुरु माना है, ठीक। बाल गंगाधर तिलक, इनकी दो पुस्तक थी, कौन कौन सी? केसरी और मराठा, ठीक है, केसरी और मराठा, ठीक है। मराठा किसमें थी? अंग्रेजी भाषा में थी। किसमें थी? अंग्रेजी भाषा में। और केसरी किसमें थी? मराठी भाषा में, ठीक है, याद रहेगा ना। B R Ambedkar, B R Ambedkar बताइए, इन्होंने तीनों गोल में, तीनों, तीनों गोलमेज सम्मेलन में क्या किया था? भाग लिया था। तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने वाले व्यक्ति हैं, लेने वाले व्यक्ति हमारे कौन हैं? Gandhi, sorry B R Ambedkar ji. कब कब हुआ था? तो उन्नीस सौ तीस में प्रथम गोलमेज सम्मेलन, द्वितीय वाला कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इकतीस में, और तृतीय वाला कब हुआ था बताइए? तृतीय वाला हमारा हुआ था उन्नीस सौ बत्तीस में, ठीक है। तीनों में भाग इन्होंने लिया। सेकंड में कांग्रेस और गांधी जी, दादा भाई नौरोजी को the old man of India कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री बताइए, महात्मा गांधी जी किस वर्ष कांग्रेस के अध्यक्ष बने? बताइए, महात्मा गांधी जी किस वर्ष जो है कांग्रेस के अध्यक्ष बने? तो उन्नीस सौ चौबीस में बेलगांव कर्नाटक में, बेलगांव कर्नाटक में। मैंने जो कल एक शायद बेलगांव बोल दिया था जो है, तो त्रिपुरी वाले अधिवेशन में जो है सुभाष चंद्र बोस जिसको उन्नीस सौ तो नहीं था, ठीक है, तो उसको सही कर लीजिएगा। उन्नीस सौ, उन्नीस सौ तेईस में सबसे युवा, सबसे युवा सबसे युवा कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने थे बताइए? अबुल कलाम आज़ाद जी, ठीक है। सबसे लंबे समय तक भी रहे, जो 1940 से 1945 तक इन्होंने इसकी अध्यक्षता की थी, क्योंकि दूसरा द्वितीय विश्व युद्ध स्टार्ट हो गया था। <coughs> सॉरी। रंग भेद के कारण महात्मा गांधी को किस वर्ष दक्षिण अफ्रीका के Peter Peter Pietermaritzburg railway station से प्रथम श्रेणी के रेलवे से सामान सहित बाहर फेंक दिया गया था? कब फेंका गया था बताइए? तो अठारह सौ तिरानवे, अठारह सौ नब्बे, अठारह सौ बानवे, अठारह सौ इक्यानवे, बताइए। चौंसठ का बताइए कौन सा सही? तो अठारह सौ तिरानवे में जब गांधी जी कहाँ गए थे? दक्षिण अफ्रीका जा रहे थे, तभी इनको पीटर्स मटीबर्ग से क्या करें, रेलवे स्टेशन से बाहर फेंक दिया गया। महात्मा गांधी द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कितने अधिवेशनों का सभापतित्व किया गया बताइए? महात्मा गांधी जी द्वारा सिर्फ एक, कौन एक का, कब? उन्नीस सौ तेईस, उन्नीस सौ चौबीस वाला जो, ठीक, कर्नाटक बेलगांव, ठीक है, याद रहेगा ना। चलिए, अमीन में पूछा 2016 में, निम्नलिखित में से कौन सा गांधीवादी दर्शन का हिस्सा नहीं है बताइए? छाछठ का बताइए, कौन सा गांधीवादी दर्शन का हिस्सा नहीं? तो व्यवसाय नहीं, अहिंसा, ब्रह्मचर्य और सत्याग्रह, ये सब हैं लेकिन व्यवसाय नहीं है, ठीक। चलिए 67 बताइए, 1917 का सत्याग्रह महात्मा गांधी का पहला सत्याग्रह था और भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में एक बड़ा विद्रोह था, बताइए। सड़सठ का 1917 कौन सा था? तो चंपारण था। यहाँ क्या भराएगा? चंपारण। कहाँ पे हुआ था? बिहार में, ठीक है। भारत छोड़ो 8 अगस्त 1942 को, ठीक है, 8 अगस्त 1942 को, ठीक है। खेड़ा 1918 को, ठीक है, खेड़ा 1918 को, ठीक। चलिए नेक्स्ट बताइए, क्वेश्चन नंबर 68, क्वेश्चन नंबर 68 बताइए, महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना कब की थी? सत्याग्रह सभा की स्थापना कब की थी बताइए? अड़सठ का बताइए, तो किए थे फरवरी 1919 में, ठीक है, फरवरी 1919 में। इसी समय हमारा जलियांवाला बाग हत्याकांड भी हुआ था, जलियांवाला बाग हत्याकांड, ठीक है, तेरह फरवरी, तेरह फरवरी 1919 में, ठीक है, तेरह फरवरी 1919 में, याद रहेगा ना, तेरह फरवरी उन्नीस सौ। सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी के कारण जो वहाँ पे एक सभा आयोजित की गई, सैंडर्स ने आर्डर दे दिया सभी को क्या करने के लिए, गोली चला दी, जो बहुत लोगों की जो है बहुत अजीब घटना हुई थी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, इसके बारे में कभी डिटेल से डिस्कशन किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 69, महात्मा गांधी ने अर्थव्यवस्था की वकालत की थी।
बताइए, केंद्रीकृत, विकेंद्रीकृत, ग्लोबल या स्थानीय? उनहत्तर का तो विकेंद्रीकृत, मतलब सबसे पहले हमें क्या गांव ग्राम को जो क्या करना होगा, सशक्त बनाना होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए, महात्मा गांधी के लिए भारतीय मानवता की एकता इसकी आर्थिक स्वतंत्रता और समानता का प्रतीक है। बताइए, खादी, पहिया, नमक या धागा? बताइए सत्तर का तो क्या है? खादी है। क्या है? खादी है, ठीक। नेक्स्ट बताइए सेवेंटी वन, चलते हैं थोड़ा ऊपर जो है चारों ऑप्शन देख लीजिए। इनमें से कौन सा महात्मा गांधी का आर्थिक विचार नहीं है? हिंसक, गैर हिंसक अर्थव्यवस्था, विकेंद्रित कुटीर उद्योग, मशीनीकरण, मशीनी, मशीनी क्या है, मशीनरी और नवीनतम तकनीक का अधिकतम उपयोग। तो यही हमारा नहीं था, ठीक है, यही हमारा नहीं था, बाकी सब थे, ठीक है। चलिए अगला बताइए question number seventy two, question number seventy two बताइए, निम्नलिखित में से किस क्रांतिकारी द्वारा the philosophy of the Bombay नामक पुस्तक के लेखक कौन है? यशपाल, भगत सिंह, सूर्य सेन या भगवती चरण बोहरा जी? बताइए कौन है? तो हमारे यहाँ भगवती चरण बोहरा जी, ठीक है। सूर्य सेन किससे है? चटगांव, जो चटगांव में आंदोलन हुआ था, जो हमारा चटगांव कहाँ पड़ता है? तो बांग्लादेश में, ठीक है। कहाँ पड़ता है? बांग्लादेश में, ठीक है। और इनको मास्टर दा भी कहा जाता है, मास्टर दा भी कहा जाता है, मास्टर दा की उपाधि भी दी गई है इनको, ठीक। भगत सिंह, भगत सिंह के बारे में जानते ही हैं आप लोग, कब इनको फांसी दी गई थी? तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को, ठीक, तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री, वर्ष उन्नीस सौ चार में किसने क्रांतिकारियों के गोपनीय समिति के रूप में अभिनव भारत की स्थापना की थी? ते थे जो कब? उन्नीस सौ चार में बी डी सावरकर, ठीक है। कौन थे? बी डी सावरकर जी थे, ठीक। उस समय वायसराय कौन था? तो वायसराय कौन था उस समय जब इन्होंने उन्नीस सौ चार में, तो उन्नीस सौ चार में वायसराय था करजन, ठीक है। इसी के समय जो क्या होता है, बंगाल का विभाजन भी होता है, ठीक है। उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन भी इसी के समय होता है। ये सारी चीज़ें आप लोग याद रखेंगे, ठीक। चलिए चलते हैं question number seventy four, seventy four बताइए, गदर आंदोलन के नेता कौन थे? गदर आंदोलन के नेता कौन थे? तो गदर आंदोलन के नेता थे जो है हरदयाल जी। कौन थे? हरदयाल जी, ठीक है, याद रहेगा ना। गदर आंदोलन के नेता कौन थे? हरदयाल जी। चलिए नेक्स्ट बताइए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, आपराधिक, अपराधी, अपराधियों के रूप में नहीं बल्कि राजनैतिक बंदियों के रूप में इलाज की मांग करते हुए किस क्रांतिकारी के जेल में चौंसठ दिन उपवास के बाद मृत्यु हो गई? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आईएमपी क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। बहुत चौंसठ दिन ये क्या रहे, भूखे रहे जो है, ठीक है। उसके बाद इनकी क्या हो जाती है, मृत्यु हो जाती है।
विनय बोस जी। कौन थे? 75 का क्या होगा? सॉरी, विनय बोस जी नहीं है, ठीक है, जतिन दास जी हैं। कौन है? जतिन दास जी। याद रखिएगा, चौंसठ दिन के बाद इनकी क्या हो जाती? मृत्यु हो जाती। चलिए क्षेत्र बताइए। 1908 में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने मुजफ्फर में मुजफ्फरपुर में किस ब्रिटिश जज पर बम एवं उसे मारने का प्रयास किया जो पहले कलकत्ता के मुख्य प्रेसिडेंट मजिस्ट्रेट थे? बताइए किसको मारने का प्रयास किया? 76 बताइए। तो किसको? तो था किंग्स फोर्ड को। किसको? किंग्स फोर्ड को। बी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा? Right answer. चलिए नेक्स्ट बताइए, फिर मुक्त भारत समाज की स्थापना किसने की थी? जल्दी बताइए, मुक्त भारत समाज की स्थापना किसने की थी? जी के गोखले, राजगोपालचारी, वीर सावरकर या अरुणा आसफ अली? बताइए 77 का। तो हमारे थे वीर सावरकर जी। कब? तो इसको जो है मुक्त भारत अभिनव भारत में कन्वर्ट हो गया 1904 में, ठीक, 1904 में। नेक्स्ट बताइए 78, राम प्रसाद बिस्मिल किससे संबंधित है? सूर्य सेन, पहले तो आप लोगों को अभी मैंने बताया चटगांव शस्त्रागार छापा से हैं। भगत सिंह लाहौर से हैं या काकोरी से हैं? बताइए। भगत सिंह 78 का बताइए, भगत सिंह किससे हैं? तो भगत सिंह हमारे जो है लाहौर षड्यंत्र से हैं, ठीक। तो अरविंद घोष किससे हैं बताइए? अरविंद घोष जी किससे हैं? अरविंद घोष जी हमारे जो है अलीपुर बम केंद्र से हैं। और राम प्रसाद बिस्मिल काकोरी, इनको राम प्रसाद बिस्मिल को फांसी कहाँ दी गई थी बताइए? राम प्रसाद बिस्मिल जी को गोरखपुर में क्या की गई थी? फांसी दी गई थी, ठीक है, कहाँ? गोरखपुर में। चलिए, अशफाक उल्ला खां को कहाँ दी गई थी? तो फैजाबाद में, ठीक है। रोशन सिंह को नैनी में दी गई थी, ठीक। चलिए नेक्स्ट बताइए, तो इसका कौन सा पार्ट हो जाएगा? तो बी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 79, गदर गदर क्रांति आरंभ होने का सबसे प्रमुख कारण क्या था? विश्व युद्ध आरंभ होना, करतार सिंह सराभा को फांसी देना, या कोमागाता मारू घटना, या लाला हरदयाल की गिरफ्तारी। <coughs> सॉरी, 79 का ए पार्ट, प्रथम विश्व युद्ध का आरंभ होना, ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध का आरंभ। नेक्स्ट बताइए 80, चंद्रशेखर आजाद मुठभेड़ में कहाँ शहीद हुए थे? तो इलाहाबाद। कितनी बार बताया मैंने? इलाहाबाद। एच एस आर सी की स्थापना इन्होंने कहाँ की थी? तो इन्होंने की थी दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में 1928 में किए थे। कब किए थे? 1928 में, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 81, ठीक है, 81 बताइए, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 81 बताइए, बताइए आप लोग, क्वेश्चन नंबर 81 बताइए। भारत के भीतर और बाहर दोनों में क्रांतिकारियों की सक्रिय भूमिका निभाने वाले एकमात्र भारतीय राजकुमार कौन थे? तो राजा महेंद्र प्रताप सिंह थे। इन्हीं के नाम पे अलीगढ़ में एक यूनिवर्सिटी भी खुली है, राजा महेंद्र प्रताप यूनिवर्सिटी।
जिसका उद्घाटन जो हमारे पीएम माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी ने के द्वारा किया गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बताइए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर कौन सा बताएंगे आप? 82, 82 बताइए, जो जल्दी बताइए। 1900, महाराष्ट्र में 1900 में विनायक दामोदर दास द्वारा स्थापित गुप्त समाज का को कहा जाता था मित्र मेला, अनुशीलन या डेक्कन शिक्षा या सत्य शोधक समाज, बताइए। 82 तो क्या कहा जाता था? तो मित्र मेला कहा जाता था, ठीक, क्या कहा जाता? मित्र मेला। नेक्स्ट क्वेश्चन, खुदीराम बोस को ब्रिटिश, ब्रिटिश न्यायाधीश मजिस्ट्रेट्स की हत्या के प्रयास में फांसी दी गई थी, बताइए किसकी? 83 का, तो किंग्स फोर्ड के, किंग्स फोर्ड के, ठीक है, याद रहेगा ना। चलिए नेक्स्ट बताइए, क्वेश्चन नंबर आप लोग बताइए, क्वेश्चन नंबर 84 बताइए जल्दी। अट्ठारह, अट्ठारह अप्रैल 1930 को चटगांव शस्त्रागार छापे की घटना के नेतृत्व इसमें से क्रांतिकारियों ने डपारा में स्थित पुलिस शस्त्रागार पर कब्जा कर लिया, तो कौन किया था? सूर्य सेन। कौन थे? सूर्य सेन जी थे, ठीक है, याद रहेगा ना। इन्हें मास्टर दा भी कहा जाता है। और जतिन, जतिन प्रसाद को आप लोग जाते, जानते ही हैं, उन्हें जो 64 दिन उपवास जेल में करते हुए उनकी क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी, ठीक। आज का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 85, निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम में, अधिनियम ने भारत में संघीय शासन की व्यवस्था दी? संघीय शासन की व्यवस्था दी, तो हमारा भारत शासन अधिनियम 1935, ठीक है, भारत शासन अधिनियम 1935, ठीक ठीक। तो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram channel Indresh GS classes में भी जुड़ सकते हैं और इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाता है, ठीक है। चलिए, और बहुत सारी वीडियो आप लोगों को प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी करंट अफेयर की 5 बजे शाम को, और सुबह जो आप लोगों को हर एक मतलब सब्जेक्ट की मैराथन आती है, ठीक है, 5-5 नंबर सबसे आते हैं, 10 नंबर की हिस्ट्री की हमारी होगी, ठीक। तो हिस्ट्री तो फिनिश हो गई जो आंदोलन से जो आने वाले थे, ठीक। Geography, इकोनॉमिक्स बची है, Geography भी हो चुकी है, ठीक है, इकोनॉमिक्स बची है, इकोनॉमिक्स, फिजिक्स और बायो, ये सब हमारे बचे हुए पर डे आएंगे, ठीक। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।